नमस्कार, आप देख रहे हैं BT News Bihar और मैं हूं पंकज भट्ट। इस समय मैं बखरी विधानसभा, जी हां, बेगूसराय का वो क्षेत्र जो कि सुरक्षित के नाम से जाना जाता है, लेकिन इस सुरक्षित विधानसभा में आज तक अगर देखा गया है तो बस एक और दूसरे समाज के अलावा किसी तीसरे समाज का ध्यान नहीं दिया गया है। आज इसी बात की लड़ाई लड़ने के लिए इंजीनियर राजेश कुमार से हमारी मुलाकात हो गई है। अचानक ये जनसंपर्क में थे और हमारी मुलाकात हुई है और हम इनसे पूछेंगे ये सवाल कि बखरी विधानसभा सुरक्षित है, कितना सुरक्षित है, ये आप बता दें।
ये तो पासवान जी के लिए सुरक्षित है, राम जी के लिए सुरक्षित है, रजक जी का तो कोई वैल्यू ही नहीं है, जिसका मलाई वहाँ पे बैठ के श्याम रजक खा रहे हैं, उनको कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता है कि हमारे समाज के लिए क्या करना है, वहाँ बैठ कर के मलाई खाए जा रहे हैं।
तो आ- आप भी ए, आप चूँकि युवा हैं और युवा अ, का एक अलग इस चुनाव में अलग जग रहा है। जैसा कि देखा गया है कि पिछले विधानसभा चुनाव में जो फर्स्ट टाइम वोटर थे, सांसद के चुनाव में भी जो फर्स्ट टाइम वोटर थे और इस बार के विधानसभा चुनाव में भी जो फर्स्ट टाइम वोटर होंगे, ये बड़े निर्णायक होने जा रहे हैं। और सबसे ज़्यादा अगर किसी को समस्या झेलनी पड़ रही है एनडीए की सरकार में, सुशासन की सरकार में, तो ये 18 से 25 साल के युवा वर्ग हैं। क्या कहना चाहेंगे?
जिस तरह से कोरोना काल में आप देख रहे हैं या जो भारत सरकार कर रही है, अभी जॉबलेस हो गया है हमारा युवा, युवा वर्ग पूरी तरह से जॉबलेस हो चुका है। पढ़ने के बावजूद भी नौकरी का कोई ठिकाना नहीं है, काम का कोई ठिकाना नहीं है, मजदूर लोग भाग रहे हैं। तो इसलिए इसका बीड़ा जो है सारे युवा वर्ग ही उठा रहे हैं। युवा वर्ग हमारे साथ है और हम सब मिल कर के एक लड़ाई लड़ने जा रहे हैं, लड़ेंगे और जीतेंगे भी।
मतलब आपका कहने का मतलब है कि कोरोना में जो लॉकडाउन की स्थिति हुई उसको झेला आम जनता, व्यवसायी वर्ग झेले और सारे लोग झेल भी रहे हैं, लेकिन नाम होता है मोदी का।
हम्म। व्यवसायी वर्ग झेल रही है। हाँ, मोदी का, मोदी सिर्फ एक बहाना है, वो फ्लैश करना है, न्यूज़ को सिर्फ फ्लैश करना है और कुछ करना है नहीं, काम वगैरह का कोई ठिकाना नहीं है। आप कोरोना में आप देख लिए तीन मंथ का जो लॉकडाउन हुआ, लॉकडाउन में सारे मज़दूर भाई बहन वहाँ से पैदल चले, बम्बई से, गुजरात से, हर जगह से पैदल आते हुए यहाँ आए हैं। रास्ते में ना पोजीशन का पार्टी लीडर, ना ही अपोजिशन का लीडर, किसी ने ना किसी के लिए खाना पीना का व्यवस्था किया, ना ही कोई किसी तरह का कोई सहयोग किया। आम जनता जो है जागरूक हुई, उनके खाना पीना का व्यवस्था की, लाई, जनता खाना खिलाई है, हम लोग खुद बांटे हैं खाना पीना, मास्क, सैनिटाइजर हर एक थाने को देना, पब्लिक को देना, हर एक चीज़ किया गया है।
तो कुल मिला के ये आरोप लगा रहे हैं कि बिहार सरकार ने अपने कर्मचारियों को भी मास्क तक उपलब्ध नहीं करा पाया।
कुछ नहीं किया, उनको खुद कोरोना हो गया था, उनके स्टाफ को कोरोना हो गया, सारे डिपार्टमेंट में कोरोना हुआ है।
क्या लगता है कि इतने बड़े बड़े लीडर यहाँ पे आते हैं, कैंपेन करते हैं, सुरक्षित क्षेत्र रहा, कई एक विधायक हुए, लेकिन उसमें आप अपने को कहाँ पा रहे हैं? क्या दिख रहा है युवाओं में खास करके, क्योंकि युवाओं का मोटिव चेंज हो चुका है।
युवा,
वो एक बात पुष्पम प्रिया भी बोल रही हैं कि बिहार तीस साल से लॉकडाउन में है।
सही बात है। पंद्रह साल हम लोग अभी देख चुके हैं, पंद्रह साल पुराना वो तो हम लोग बचपन में थे, उसकी बात हम याद नहीं करते हैं। लेकिन इधर जो हमने देखा पंद्रह साल, वो स्थिति सबके सामने है। युवा बेरोज़गार है, इंजीनियरिंग कॉलेज का ठिकाना नहीं है, मेडिकल कॉलेज का ठिकाना नहीं है, लोग बाहर जा रहे हैं, केरला जा रहे हैं, दिल्ली जा रहे हैं, जाके वहाँ से पढ़ के आ रहे हैं, यहाँ बेरोज़गार हो जा रहे हैं। पंद्रह साल से जो है सो ना कोई उद्योग धंधा लगा है, किसी तरह का कोई व्यवसाय नहीं है, सारा चीज़ बेचे हुए है। बेल्ट्रॉन को देख लीजिए, बेल्ट्रॉन जो है सो वो बेचा हुआ है, सुशील मोदी का अपना उपक्रम है, वो कोई सरकारी नहीं है, उस पर लिखा गया है बिहार सरकार का उपक्रम, लेकिन वो उपक्रम है सुशील मोदी जी का उपक्रम है। जहाँ पे जाइए आप एग्ज़ाम पास भी कर जाएंगे तो आपका चप्पल घिस जाएगा, आपको बुलाया नहीं जाएगा वहाँ पे, जब तक कुछ पैसा नहीं लेगा तब तक नहीं आएगा।
मुद्दा क्या होगा आपका बखरी विधानसभा में?
मेरा मुद्दा होगा कि यहाँ पे डिग्री कॉलेज की व्यवस्था करना, जो डिग्री कॉलेज यहाँ पे नहीं है, एक इंजीनियरिंग कॉलेज की व्यवस्था करना, सड़क वगैरह सबको जो है सो दुरुस्त करना। आप ये भी सड़क देख रहे हैं, महादलित टोला है, यहाँ पे जो है सो आप देख लीजिए क्या स्थिति है। आज तक पंद्रह साल क्या, तीस साल क्या, पचास साल आप देख लीजिए, यही स्थिति है हमारे यहाँ। स्टॉप
तो कुल कुल मिलाकर के यही ये मुद्दा रहेगा कि विकास, तो ये यही बात तो Nitish Kumar भी बोल रहे हैं, सुशासन, विकास।
हाँ, नीतीश का विकास तो दिख रहा है ना, नीतीश का विकास तो दिख रहा है। अभी परसों ही मुजफ्फरपुर में जो है सो महिला कांस्टेबल को किस तरह से मारा गया है, दरोगा पीटा है, उसके हस्बैंड को पीटा है, तो सुशासन बाबू का दिख रहा है ना, सुशांत बाबू देख रहे हैं,
मुजफ्फरपुर की बात कर रहे हैं, बेगूसराय में भी लगभग थानों की जो स्थिति है,
वही रहा है। बेगूसराय में भी आप देख सकते हैं, तेघड़ा देखिए, बछवाड़ा देखिए, बेगूसराय में खुद देखिए, दारू माफिया से जो है सो घूस मांगते पकड़ा गया है दरोगा साहब। हर जगह तो वही स्थिति है।
तो उनको सस्पेंड किया गया अवकाश कुमार के द्वारा।
हाँ, सस्पेंड किया गया है, हर जगह वही स्थिति है।
ठीक,
भ्रष्टाचार पूरी तरह से नीतीश सरकार में बढ़ चुका है।
उस जिसको हम लोगों ने, युवाओं ने बीमा उठाया है, इसको हम उखाड़ फेंकेंगे। एक अच्छे सरकार को हमको लाना है युवाओं वर्ग के साथ।
अच्छा, पंद्रह साल बनाम पंद्रह साल की कहानी इस चुनाव में दिखाई पड़ रही है। नीतीश सरकार की योजनाओं से लोग उतने नाराज चल रहे हैं, कह रहे हैं कि सड़क पहले बनाती है फिर उसी सड़क को तोड़ करके गड्ढा करवाती है। तो ये सब जो बातें सामने आ रही है, क्या लगता है कि सरकार के पास डेवलपमेंट करने का कोई ब्लूप्रिंट तैयार नहीं था?
ब्लूप्रिंट तैयार नहीं है, सरकार के पास कोई ब्लूप्रिंट तैयार नहीं है। अपने लोगों को ठेकेदारी देना है, उसको तोड़वाना है, उसका जो इनकम है परसेंटेज है पहले वहाँ पे जमा करवा लेना है। सबसे बड़ी बात है कि ठेकेदारी जो दिया जाता है उन्हीं लोगों को दिया जाता है जिनके साथ पहले साठ गांठ हो जाती है।
सर, आप किस पार्टी के उम्मीदवार होंगे?
हम आरजेडी से उम्मीदवारी करेंगे अपना, हम अपना उम्मीदवारी आरजेडी की तरफ से रखेंगे।
जी,
पहली प्राथमिकता भी मेरी आरजेडी रहेगी और अंतिम भी आरजेडी।
एक एक सवाल है कि कहा जाता है कि हिंदुस्तान भारत जो है वो पूरे दुनिया में सबसे पुराना लोकतंत्र यहीं से शुरू हुआ, और आज स्थिति यह है कि देश के आज़ादी के इतने वर्षों बाद भी लोकतंत्र कहाँ है? क्या आपको लगता है कि एक मनरेगा में मजदूरी करने वाला व्यक्ति कभी विधायक हो सकता है यहाँ?
हो सकता है, हो सकता है, संभव हो सकता है, क्यों नहीं संभव?
कैसे संभव हो सकता है? क्योंकि यहाँ तो पूंजीपतियों का खेल होके रह गया है राजनीति। मेरा सवाल यहाँ पे है कि अगर आपके पास पैसा है तो आप राजनीति कर सकते हैं, पैसा नहीं है तो आप पॉलिटिक्स नहीं कर सकते।
ऐसा नहीं है, जनता जिस जनता के लिए जो काम करेगा, जो जनता के बीच में रहेगा, जनता उसको साथ।
तो फिर जनता का उम्मीदवार क्यों नहीं होता? कोई भी आएंगे, आरजेडी से आएंगे, उनको पूछिए किसके उम्मीदवार हैं तो वो सीधा कहेंगे कि आरजेडी के उम्मीदवार हैं, महागठबंधन के उम्मीदवार हैं। एनडीए वाले कहेंगे कि हम एनडीए के उम्मीदवार हैं। तो फिर जनता का उम्मीदवार कहाँ चला जाता है?
जनता का उम्मीदवार हम हैं, जनता का जनता हमें ला रही है, हमारे सपोर्ट में खड़ी है। उम्मीदवारी जो मैं अपना तय कर रहा हूँ वो किसके थ्रू से कर रहा हूँ? हमारी जनता के थ्रू से। सारा क्षेत्र आप घूम लीजिए, पूरे बखरी विधानसभा घूमिए, सारे जनता मेरे पक्ष में उतरा हुआ है कि मुझे कुछ नया करना है, नया लाना है इस बार।
कटरमाला से बेगूसराय जोड़ने वाला जो पथ है 20 सालों से तकरीबन पड़ा हुआ है, कभी आपने देखा उसको?
और और पड़ा भी रहेगा, अगर क्षेत्र की जनता जागरूक नहीं होगी तो वो सड़क पड़ा भी रहेगा। बीस साल क्या पचास साल से इस सड़क को देख लीजिए, आज भी वही है, आज भी वहीं पड़ा हुआ है। अब जनता जाग चुकी है, जनता आगे आई है और सारा सड़क भी बनेगा, स्कूल कॉलेज भी खुलेगा, सरकार भी बदलेगा।
पूरा भरोसा है सरकार बदल देने का?
पूरा बदल देना है पूरी तरह से।
तो क्या लगता है तेजस्वी मुख्यमंत्री बन जाएंगे?
बन जाएंगे, ज़रूर बनेंगे,
बहुमत मिल जाएगी उन्हें?
बहुमत मिलेगी।
अभी जिस तरीके की घटनाक्रम चली है, जैसे कि जीतन राम मांझी वहाँ थे महागठबंधन में, वहाँ चले गए,
चले गए चले गए बाहर बाहर निकल गए,
रजक जी आपके फिर पुनः वापस आए,
वहाँ से यहाँ पे आ गए हैं, वहाँ उनको सम्मान नहीं मिला, यहाँ पे आए हैं।
तो ये क्या, ये यहाँ से तो वहाँ चले गए,
अभी तो समय है चुनाव का, अभी बहुत सारे लोग यहाँ से छोड़ के वहाँ जाएंगे, वहाँ से छोड़ के जिनको टिकट नहीं मिलना है, जिनकी जीत पक्की नहीं होगी, वो वहाँ से छोड़ के यहाँ आएंगे, यहाँ से छोड़ के वहाँ जाएंगे। ये तो चलेगा, बस कुर्सी का ही खेला है, जनता के तरफ देखना नहीं है।
मामला जनाधार और कुर्सी का ही है। बहुत बहुत धन्यवाद आपका राजेश जी, आपने बहुत बेबाकी से बातें रखी है और आपने सीधे तौर पे कहा है कि बखरी विधानसभा में ही नहीं बल्कि पूरे प्रदेश में एक लहर सी चल रही है, खास करके युवाओं को लेकर के, जो पिछले विधानसभा चुनाव में प्रथम वोटर थे, सांसद के चुनाव में भी जो पहली बार वोट डाले हैं और इस बार जो पहली बार वोट डालेंगे, यानी आप इसे ऐसे समझ लीजिए कि 18 साल से लेकर के 30 साल तक के जो युवा वर्ग हैं, सबसे ज़्यादा परेशानी उन्हीं के साथ है और उन्हीं की आवाज़ बन करके निकल रहे हैं इंजीनियर राजेश कुमार रजक। इनके साथ इनके समर्थक हैं, हम उनसे भी कुछ सवाल करेंगे और जानेंगे कि राजेश कुमार के पीछे इतना बड़ा हुजूम कैसे, ये तो बहुत बड़े नेता नहीं थे।
जी हुजूम इसलिए है कि ये पढ़ा लिखा युवक है, हमारे क्षेत्र का बहुत प्रचलित लोग है, बहुत क्वालिटी, एक तो इंजीनियर, दूसरे मतलब जो अधिवक्ता भी हैं वो भी हाई कोर्ट का पढ़ लिख के जनता को सेवा में आए हैं, इसलिए जनता इनके पीछे लगा हुआ है।
जी। हम्म। हम्म हम्म। इससे पहले आप लोग किनको वोट करते थे?
इससे पहले तो हम लोग किए थे अभी उपेंद्र पासवान को, अगले बार कोई मदद नहीं मिला, वो उल्टा नुकसान किए हम लोगों को बहुत।
ये उनसे कुछ मदद मिली पूरे कार्यकाल में? क्या नुकसान?
हमने तीन बार उनके घर पे गए और आज तक मेरा सड़क ऐसे के ऐसे है, जबकि हमने लिख के दिया उनको, और वो हमसे कहे भी थे बागर पंचायत किधर है, ये भी शब्द को उन्होंने रखे हैं।
हम्म हम्म
हमने तीन बार उनके घर पे गए हैं, पुल वाला रोड और ये हम अपना महादलित का रोड।
मतलब उनके उनके काम से खुश नहीं है?
नहीं, खुश नहीं है, बहुत बिल्कुल खुश नहीं।
बिल्कुल खुश नहीं है। और भी लोग हैं। सर आप बताइए कि राजेश कुमार रजक आपकी पसंद है?
एकदम पसंद है।
किस कोई कारण तो होगा ना पसंद करने का।
कारण है युवा है, पढ़ा लिखा इंसान है, हाई कोर्ट का एडवोकेट है और इंजीनियर भी है और काबिलियत है इसमें। हमने बहुत दिनों से
बहुत बड़ी बात कही है इन्होंने, इन्होंने बहुत बड़ी बात कही है और मैं पूरे प्रदेश की जनता से ये अपील भी करना चाहूँगा, बेगूसराय की जनता से भी अपील करना चाहूँगा कि वोट धर्म जाति को देख करके नहीं करना है, वोट काबिलियत को देख के करना है। जी बताइए।
हमने पूर्व शासन काल से यहाँ की सत्ता के लोगों को देखा है।
जी।
मेदवी मेदनी पासवान कांग्रेस के विधायक थे, उनको भी देखा। हमने रामचंद्र पासवान विधायक को भी देखा, हमने राम विनोद पासवान विधायक को भी देखा, हमने रामानंद राम विधायक को भी देखा, हमने अभी सुरेंद्र पासवान को भी देख रहे हैं। लेकिन हमारे प्रति इस महादलित की मोहल्ला है, सरकार की योजना है, सरकार का कहना है ये महादलित मोहल्ला को मेन रोड से जोड़ो, लेकिन हमारा ये खंडहर रोड एक लगता है जो कौन कौन सोलहवीं सदी से पड़ा हुआ है, इसका कोई आवागमन नहीं है, कोई तरह का गतिविधि यहाँ जाने आने का रास्ता नहीं है।
सिर्फ इस सड़क को लेकर के प्रतिनिधि बदलेंगे क्या?
जी नहीं, बहुत कार्य है, भ्रष्टाचार दुनिया में बढ़ गया है इतना। हमारे ब्लॉक में एक विधायक को बैठने तक दरोगा तक नहीं दे देता है, तो उसका उसका काम क्या हो सकता है। एकदम जमावड़ा लगा रहता है दलालों की थाना में, वहाँ चेयर पर सब दलाल बैठते हैं, लोग कुछ दो, ये भ्रष्टाचार अंतर सीमा पर चला गया, अफसर की अफसरशाही बढ़ गई है, ये सत्ता, सत, सरकार चलने वाली नहीं है।
तो ये था बखरी विधानसभा में राजेश कुमार रजक के तरफ लोगों का झुकाव, जो आप स्पष्ट तौर पे देख रहे होंगे। हकीकत बदल नहीं सकती है, झुठलाया नहीं जा सकता है। निश्चित तौर पे कहा जा सकता है कि बिहार विधानसभा 2020 युवाओं का चुनाव होगा और युवा ही बिहार की, बिहार के भविष्य को बदलने में अग्रिम भूमिका निभाएंगे। आप बने रहिए BT News Bihar के साथ। हम मिलेंगे अगले समाचार।